नमस्कार, अगर मैं आपको एक ऐसा पौधा बताऊं, जो घर के अंदर की शोभा को भी बढ़ा सकता है, खुब सुरत और्नमेंटल हाउस प्लांट है, घर के अंदर की हवा को शुद्ध भी करता है, हमारी हवा में जो हामफुल कंपोनेंट्स होते हैं, फॉर्मेल्डी और ऑक्जिलीन जैसे उन्हें एबसॉब करता है, ताकि आपके घर के अंदर की हवाशुद हो जाती है, तो क्यों ना ऐसा पौदा हम घर में उगाएं, और ऐसा पौदा है ये पाइकस, आज हम पाइकस की बारे में सब भी बातें करेंगे, उसे कैसे रखना है, क्या उसकी करते हैं, ताकि उसको बहुत अच्छे से उगासा के तो बस देखते रहिए इस वीडियो को आखिर तक मैं हूँ अंच्णा, वेलकम तु अबलानवाग आगे चलने से पहले एक इंपर्मिशन आपके साथ श्यार कर लेती हूँ, आने मारा मौसम ऐसा है, जब हमें अपने ब से अपर्ट कर दिया है, क्योंकि एक पार्ट में बहुत जादा कंटेंट हो जाता है, तो वो दाइजर्ट नहीं हो बाता, तो पार्ट वान हम सेटडे़ को करनें, सेकिंड औक्टोबर और पार्ट थू, थर्ड ओक्टोबर को संडे को, तो दोनों मिलकर के एक कंप्रीट को आप लकोल में अलग लग शेस्ट में इसके आप टोप्यारी यहीं बड़े पेड़ भी हो जाते हैं, लेकिन उसका छोटा सा बंसाई भी बन जाता है, तो कितना अच्छा पौदा है, जिसे आप किसी भी तरीके से ढाल सकते हैं, लेकिन वो आपको बिल्कुल तकलीफ नहीं देता, आईए अब इसकी एक एक चीज के बारे में बात करते हैं, सब इसलिए फिल्टर्ड लाइट में रखिए, ब्राइट लाइट वाले एरिया में रखिए, और इसलिए ऑफिसे के अंदर भी आप इसे बहुत आसानी से लगा सकते हैं, इविन जहां थोड़ी सी ब्राइट लाइट आती है, और अगर नहीं आती है, तो आटेविशल ग्रो सनलाइट के जरीए भी फाइकस बहुत आसानी से उग जाएगा, तो सनलाइट के लिहाज से इसको आप कहीं भी रखें, पर थूप से बचा के रखिए, सनलाइट से ही रिलेटेड है, ये किस टिपरिचर में रहना पसंद करता है, नॉर्मली जादा कर पोधे 15 डिगरी से 30- तक रहना पसंद करते हैं, और ये भी वैसा ही है, लेकिन अगर जादा ठंड हो गई, तो इसे थोड़ी बचाईए, थोड़ा इसको गर्माहट वाली जगे रखिए, धूप में रखिएगा, आपके एरिया में अगर बहुत जादा गर्मी पड़ती है, बहुत जादा तो किसी चाया वाली जगे पर इसे रख दीजिए, तो वो टेमपरेचर इसको परेशान नहीं करे रहा, मिट्टी की अगर हम बात करते हैं, किस मिट्टी में रहना पसंद करता है, तो बेसिकली फाइकस के लिए वेल ट्रेनिंग सॉइल होनी चाहिए, मतलब पानी उसमें ठ का ले लीजिए, एक मुठी बोनमील और एक मुठी नीमखली इसकी मिट्टी में जरूर डालिएगा, ताकि हमारा पौधा इंफेस्टेशन से बचा रहे, अब सवाल आता है कि इसको पानी कैसे देना है, पानी हर एरिया के हिसाब से अलग-अलग डूरेशन में दिया जाए थोड़ा पानी कम रह जाएगा चल जाएगा लेकिन अगर जादा पानी रहेगा तो फाइकस को यह पसंद नहीं आता, तो इसलिए पानी इसे देख करके दीजिए, जब तक आपकी ऊपर की टेड़ इंच की मिट्टी नहीं सूपती है, इसको पानी नहीं देना है, उसमें चाहे आपके शहर में कितने भी दिन लगते हों, वेट कीजएगा, लेकिन जब भी पानी दें, थारो दें, क्योंकि जो इसका रूट स्ट्रक्चर है, वो बॉटम तक होता है, आप जितना बड़ा गमला लेंगे, फाइकस की रूट्स उतना नीचे तक चली जाती है, इसलि पत्तियां कुछ-कुछ गिर रही है, पीली पढ़ रही है, या उसकी एजिस बूरी हो रही है, इसलिए बॉट्रेंग का इस तरीके से ख्याल बढ़िएगा, यूमिडिटी के बारे में अगर हम बात करते हैं, तो नॉर्मली ये नॉर्मल कंडिशन्स में रह जाता है, हाई साथ-दस पौधों को एक साथ रखें, तो आपस की ठंडक से भी ये अपने आपको बचा लेते हैं, अब बात करते हैं, इसको बढ़ाना कैसे है, बढ़ाना बहुत आसान है फाइकस को, फाइकस की टिप कटिंग लेकर के भी आप बढ़ा सकते हैं, चोटी सी उपर की टिप अब बात की टिप के लिए और उसमें ये रोट समय दिखाई दे रही है, दूसरा तरीका इसका है कि हम इसकी स्टेम कटिंग करके भी लगा सकते हैं, इसकी स्टेम हाड़ वूड जैसी होती है, इसलिए चारपाँ चेंज की अगर कोई हाड़ वूड की कटिंग भी लेते है और वो लगा लेते हैं, तो वो भी लग जाती है, तीसरा तरीका होता है एयर लेयरिंग का, एयर लेयरिंग मतलब गुट्टी बांधना, किसी भी ब्रांच पर हम इस तरीके से गुट्टी बांधने का वीडियो में बनाऊंगी, थोड़ा सा इसको छील करके, मिट्टी और म लेयरिंग से बनी है, नीचे एक बहुत बड़ा पोधा था, बहुत बड़ा पेड़ जैसा था, उसको वहां से हटाना था, अब हटाने के लिए मैंने 7-8 जगे पर एयर लेयरिंग की, और ये 7-8 मेरी टोप्यारी चोटी-चोटी अलग से हो गई है, जो अकसर आपने मेरी केस में रिपॉर्टिंग भहती एहतियाद से करनी है, बेसिकली फाइकस रूट बाउंड होना पसंद करता है, रूट बाउंड होना मतलब कि इसके मिट्टी में जड़े हो गई है, वो इसको अच्छा लगता है, खुश रहता है ये, लेकिन अगर आप देखते हैं कि ड्रे पॉट सोंगी, उसको हम थोड़ा ट्रिम कर दें और वापिस उसी गमले में डाल, आपको जो तरीका सुट करता है, वो कर सकते हैं, लेकिन फाइकस बहुत ही प्यारा सा पोदा है, बहुत शांत जीव है, ये आपको ज़्यादा कश्ट नहीं देगा, आप किसी भी तरीके से से रीपॉर्ट कर दीजिए, ये खुछ रहेगा, और अभी मॉनसून है, अगर आपको अपने पोदे की रीपॉर्टिंग की ज़रत लगती है, तो कर दीजिए, अगला पॉइंट है फर्टिलाइजर, किस तरीके का खाना पीना पसंद है इसको, साल में दो बार हमने खा दी फेबररी में हम खातेते हैं, अच्छे से हर गमले में दो-दो ऐसे भरके, हम ऑक्टोबर में फिर ऐसे दो बार इसको खाते देते हैं, बीच में आप एक-दो बार लिक्विड मैनियोर अगर इसको दे देंगे, तो ये बहुत खुश हो जाएगा, कभी-कभी अगर आप अगर नहीं दे पाते हैं, किसी वी वजय से, साल में दो बार ही देते हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पाइकस बहुत आराम से आपका साथ निभाता रहेगा, अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, पेस्ट अटाक थी, बहुत शांत पौदा है, कभी किसी को परिशान न लग जाते हैं, इन सब से बचाई रखने के लिए, आप इस पर मन्थली नीम आई। स्प्रे करते रहे हैं, अगर आप ने इसके मिट्टी में अच् ch faced डाली है, अगर आप इसको मन्थली मोईल स्प्रे कर रहे हैं, तो यकीन मानिये आपके फाइकस में कभी कोई बिमारी न जैसा कि हमने देखा लो लाइट पसंद करने वाला पौदा है, यह तो बात पक्ती है कि वेस्ट डिरेक्शन में नहीं रखना है, इसको प्रिफरेबली इस डिरेक्शन में रखिये, अगर घर के अंदर रखते हैं, तो किसी ऐसी खिड़की के पास में रखिये, जहां से सुभ आप इसको बार बार चेंज मत करिये, हमने आज इसको अंदर रखा है, कल बाहर कर दिया, परसों धूप में रख दिया, आज वैलकनी में रखा है, परसों ड्रॉइंग रख दिया, यह ज़रा थोड़ा फाइकस को पसंद नहीं आता है, और अब आखरी बात करते हैं, कि इस इसकी शेप में ठाल सकते हैं, आप इसकी टोपियारीस बना सकते हैं, जैसे यह बाल के फॉर्म में बनी है, छोटे से लेकर बड़े तक किसी भी शेप में, जैसे जैसे आप इसकी कटिंग करते जाएंगे, वैसे इसकी शेप मेंटेन होती रहेगी, आप इसका बोंसाइ बन बलती से इसे उगा लिजिए मौसम अच्छा है वर्सात का टाइम है जो भी उगाएंगे उगेगा जितनी कटिंग करेंगे उतना ही अच्छी ग्रोध लेता जाएगा और जब अच्छे पोधे बनते जाते हैं तो इसी खुशी में इस वीडियो को लाइक करते जाएए और अम लान बात को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन दवा दिजेगा मिलेंगे एक ले वीडियो में नमस्कार